आज के वीडियो में हम सी में फॉर्मेटेड इनपुट फंक्शन के बारे में पढ़ेंगे, जिसके अंदर आता है हमारा scanf. देखो इनपुट फंक्शंस तो और भी होते हैं, लेकिन scanf जो होता है वो क्या होता है, फॉर्मेटेड इनपुट फंक्शन होता है। क्यों उसे फॉर्मेटेड बोलते हैं? क्योंकि इसकी हेल्प से हम इनपुट को भी फॉर्मेटेड वे में ले सकते हैं। कैसे ले सकते हैं वो हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, तो देखो scanf स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है कि हम कीबोर्ड से इनपुट लेना चाहते हैं। हम क्या कर रहे हैं, एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कीबोर्ड से यूजर कोई इनपुट दे। तो अगर हमारे प्रोग्राम में scanf स्टेटमेंट है तो प्रोग्राम तब तक आगे एग्जीक्यूट नहीं होगा जब तक हमने कीबोर्ड से कुछ एंटर नहीं किया है। मतलब कंट्रोल ये एक्सपेक्ट करता है कि कीबोर्ड से कुछ एंटर किया जाएगा। ओके, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, इनपुट लेने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि हमें क्या करना है, डायनामिक प्रोग्राम बनाना है। मतलब अगर हमें दो नंबर्स को ऐड भी करना है तो ऐसा नहीं कि हम नंबर्स को अज्यूम करके उनको ऐड कर देंगे, नहीं, हम यूज़र से नंबर्स पूछेंगे देन हम उनको क्या करेंगे, ऐड करेंगे। जैसे कि कैलकुलेटर वर्क करता है, ऑब्वियसली आप नंबर्स देते हो देन ही उन पर कोई भी अरिथमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म होता है, फिर क्या आता है आपके पास रिजल्ट आता है। ओके, तो कुल मिला के हमें ज़रूरत तो पड़ेगी कि यूज़र से हम इनपुट लें, तो जिसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, scanf function use करते हैं। ओके, अब ये यूज़ किस तरह से होता है, तो सपोज हमारे पास हमें एक दो नंबर्स को ऐड करने का ही सिंपल सा प्रोग्राम बनाना है। तो हमने यहाँ पर कोड लिखा इंट और यहाँ पर हमने लिखा मेन। अब देखो यहाँ पर मैंने हेडर फाइल्स वगैरह इंक्लूड नहीं किए, सिंटैक्स में अगर मैं कुछ भूल भी जाऊँ तो उसको कंसिडर कर लेना, क्योंकि आपको मेन जो पढ़ना है वो scanf function पढ़ना है, बाकी सारी चीज़ें आपको पता ही है। ओके, अब हम यहाँ पे आते हैं। सपोज हमारे पास ये दो नंबर्स हैं, तीन नंबर्स हैं ए बी सी, ये तीन क्या हैं, इंटीजर्स हैं, ये तीन क्या हैं, इंटीजर्स हैं। ओके, तो ऑब्वियसली इनको कोई ना कोई मेमोरी असाइन हुई होगी, मतलब मेमोरी में सॉरी इनको स्पेस अलोकेट हुआ होगा। ओके, तो ए को कुछ कहीं पे भी स्पेस मिला होगा, बी को कहीं पे भी स्पेस मिला होगा और सी को भी कहीं पे भी मेमोरी में स्पेस मिला होगा। हम मेमोरी मैनेजमेंट की यहाँ पे बात नहीं कर रहे हैं, आप सिर्फ ये अज्यूम कर लो हमारे पास एक मेमोरी है, उस मेमोरी में इनको कहीं ना कहीं क्या मिल जाएगा, स्पेस अलोकेट हो जाएगा। ओके, अब हम क्या चाहते हैं कि हम एक तो तरीका है कि हम ए और बी की वैल्यूज़ को अज्यूम कर लें कुछ भी और सी के अंदर उनको ऐड करके प्रिंट करवा दें, लेकिन ये तो स्टैटिक अप्रोच हुआ। तो हम क्या चाहते हैं कि हम यूजर से ए और बी की वैल्यू पूछें। ओके, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, scanf स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। अब हम क्या चाहते हैं, ए की मतलब फर्स्ट नंबर जो है वो ए के अंदर स्टोर हो जाना चाहिए, सेकंड नंबर जो है वो बी के अंदर स्टोर हो जाना चाहिए। देखिए हम यूजर से इनपुट ले रहे हैं तो ऑब्वियसली हम उसको कहीं ना कहीं स्टोर भी करेंगे, हम किसी से कोई चीज़ लेते हैं तो उसको कहीं ना कहीं स्टोर भी करेंगे। ओके, तो अब scanf किस तरह से वर्क करेगा। ओके, तो आप चाहो तो यहाँ पे print F, enter first number second number ये सब लिख सकते हो, नहीं भी लिखोगे तो प्रोग्राम तो चलेगा ही आगे। ओके, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, scanf. अब यहाँ पर अगर मैंने क्या लिखा, क्योंकि मैं क्या चाहती हूँ, हमारे नंबर को कहीं स्टोर करना चाहती हूँ, कहाँ स्टोर करना चाहती हूँ, ए के अंदर स्टोर करना चाहती हूँ जो यूजर एंटर करे। तो अब ए क्या है, इंटीजर है। इंटीजर के लिए कौन सा format specifier यूज होता है, परसेंट डी यूज होता है। तो डबल कोट्स के अंदर मैं यहाँ पे क्या लिखूंगी, परसेंट डी। अभी मैं सिर्फ एक नंबर के लिए बता रही हूँ, उसको मैं फिर दो नंबर्स के लिए एक्सटेंड करूंगी। ओके, तो क्या यूज़ होता है? परसेंट डी, जो कि डबल कोट्स के अंदर ही आता है, क्योंकि ये क्या है? फॉर्मेट स्ट्रिंग है। ओके, तो डबल कोट्स के अंदर ही आएगी। इसके बाद इस डबल कोट्स की एंडिंग की अब हम यहाँ पे आर्ग्यूमेंट पास करेंगे और क्या लिखेंगे हम? एम परसेंट ए। यहाँ पे पॉइंटर ही दिया जाता है, जो आर्ग्यूमेंट में हम जो देते हैं वो क्या होता है? पॉइंटर ही दिया जाता है। तो यहाँ पर हमने क्या लिखा, अब इस स्टेटमेंट का मीनिंग क्या है? हम यूज़र से एक इंटीजर एक्सपेक्ट कर रहे हैं और यूज़र जो इंटीजर इंटीजर देगा, वैल्यू प्रोवाइड करेगा, उसको हम ए के एड्रेस पर क्या कर देंगे? स्टोर करेंगे। इसका मतलब क्या है, हम ए के एड्रेस पर उस वैल्यू को क्या कर देंगे? स्टोर कर देंगे। ओके, ये है इस स्टेटमेंट का मीनिंग। अब ये तो बात थी इंटीजर की, इसी जगह पे हम दूसरे format specifiers का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर हम कोई फ्लोट वैल्यू लेना चाहते हैं, कोई कैरेक्टर वैल्यू लेना चाहते हैं, कोई स्ट्रिंग वैल्यू लेना चाहते हैं, कोई लॉन्ग डबल कुछ भी लेना चाहते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग ही हम यहाँ पे क्या स्पेसिफाई करेंगे? format specifier प्रोवाइड करेंगे। अब वो format specifiers जब मैंने printf का वीडियो बनाया था तो आपको बताया ही थे कि कौन कौन से format specifiers किसके लिए यूज होते हैं। कुछ अगर बच भी गए हों तो बाद में जो मैं एक एमसीक्यूज के लिए वीडियो बनाऊंगी उसमें हम उन चीज़ों को कवर कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पर इंटीजर लेना था, मैंने परसेंट डी लिखा। सपोज यहाँ पर होता फ्लोट और मान लिया होता एफ पी या समथिंग कुछ और होता, मतलब मैं एक फ्लोट वैल्यू यूजर से लेना चाहती हूँ तो उसके लिए मैं यहाँ पे लिखती परसेंट एफ और फिर उसको हम स्टोर करते एफ पी के एड्रेस पे। तो हम यहाँ पे क्या लिखते, एम परसेंट एफ पी लिखते। और इस चीज़ का आप ध्यान देना कि जिसमें आप वैल्यू चाहते हो, आप इंटीजर में वैल्यू चाहते हो तो आप उसी के करस्पॉन्डिंग आप क्या दो, आप format specifier प्रोवाइड करो, आप परसेंट यू लिख सकते हो अनसाइंड इंटीजर के लिए। लेकिन उस केस में आपको क्या प्रोवाइड करना है, एक अनसाइंड इंटीजर ही प्रोवाइड करना है। मतलब ऐसा नहीं कि आप क्या लिख रहे हो, यहाँ पे scanf लिख रहे हो, उसके बाद आप लिख रहे हो परसेंट यू और यहाँ पर क्या दे रहे हो एम परसेंट, और जो भी आपका अनसाइंड इंटीजर है वो दे रहे हो, या आपने ए भी लिख दिया, तो ऐसा आपको नहीं लिखना है। मतलब आप ऐसा लिखते हो तो आपको क्या देना है, अनसाइंड नंबर ही देना है। क्या देना है, अनसाइंड इंटीजर ही प्रोवाइड करना है। तो कुल मिला के आपको ध्यान क्या देना है कि आपका format specifier सही होना चाहिए, क्योंकि कुछ कुछ केसेस में तो सही वैल्यू एंटर हो जाती है। ओके, आपने यहाँ पे परसेंट यू लिखा है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर अनसाइंड नंबर दे रहे हो तो वो सही साथ स्टोर हो जाएगा। आप यहाँ पे ट्वेल्व प्रोवाइड कर रहे हो, सही साथ स्टोर हो जाएगा, लेकिन आप माइनस ट्वेल्व प्रोवाइड करते हो तो सही साथ स्टोर नहीं होगा। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। ओके, तो format specifiers मैं अभी आपको नहीं बता रही हूँ, कुछ चीज़ें परसेंट सी परसेंटेज किस तरह से वर्क करेंगे वो मैं आपको बता दूंगी। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि अगर मुझे दो इंटीजर्स लेने हैं तो हम कैसे लेंगे। मतलब मैं ए और बी इन दोनों की वैल्यू साथ में लेना चाहती हूँ यूजर से, तो उस केस में हम क्या लिखेंगे, scanf लिखेंगे और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, दो बार परसेंट डी लिखेंगे। अब यहाँ पे बहुत बार क्वेश्चन आता है, यहाँ पर स्पेस आएगा, कॉमा आएगा, क्या आएगा, तो आप यहाँ पर अगर इंटीजर की या कोई न्यूमरिक वैल्यू की बात होती है तो आप स्पेस दो ना दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। और यहाँ पर अब कॉमा आ सकता है, नहीं आ सकता है, कोई और सिंबल आ सकता है, नहीं आ सकता, वो मैं लास्ट में आपको बताऊंगी, ठीक है। तो यहाँ तक आपने क्या लिख दिया, परसेंट डी, स्पेस दिया मैंने, फिर परसेंट डी और उसके बाद में ये डबल कोट्स, क्योंकि मैं दो इंटीजर्स एक्सपेक्ट कर रही हूँ। अब पहला जो इंटीजर है वो ए के एड्रेस पर जाके स्टोर होना चाहिए, दूसरा जो इंटीजर है वो बी के एड्रेस पर जाके क्या हो जाना चाहिए, स्टोर हो जाना चाहिए। ओके, तो ये है इस स्टेटमेंट का मीनिंग। अब जैसे ही स्टेटमेंट आएगा तो कंट्रोल रुक जाएगा, एग्जीक्यूट करते टाइम कंट्रोल रुक जाएगा जब तक हम दो इंटीजर्स नहीं प्रोवाइड कर देते हैं तब तक। तो आपने फर्स्ट इंटीजर प्रोवाइड किया 20, ओके। अब आप चाहे दूसरे इंटीजर के लिए स्पेस दो या एंटर प्रेस करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ओके, तो आप स्पेस दे के दूसरा इंटीजर प्रोवाइड करोगे तो 20 यहाँ स्टोर हो जाएगा, 30 यहाँ पर स्टोर हो जाएगा। ओके, अगर आप 20 के बाद एंटर देके भी 30 लिखते हो तो ऐसा ही कुछ होने वाला है। कैरेक्टर के केस में कुछ और होता है, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। तो इस तरह से हम दो इंटीजर्स ले सकते हैं, तीन इंटीजर्स भी ले सकते हैं, या इंटीजर के साथ में फ्लोट को मिक्स भी कर सकते हैं। यहाँ पे अगर मैंने लिखा परसेंट एफ और यहाँ पे लिख दिया मैंने एफ पी, तो भी ये सही से वर्क करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप इनको मिक्स भी कर सकते हो, बस आपको वैल्यूज़ क्या है सही प्रोवाइड करनी पड़ेंगी। तो ये तो हुआ यहाँ तक। अब इसके बाद में हम इसको फॉर्मेट किस तरह से, इनपुट को फॉर्मेट किस तरह से कर सकते हैं वो हम देखें। अब नेक्स्ट आता है परसेंट एन और फिर जो भी format specifier आप देना चाहते हो, डी एफ जो भी आप देना चाहते हो वो आप दे सकते हो, सी या एस जो भी आप देना चाहते हो वो आप दे सकते हो। ओके, मैं डी लिख रही हूँ अभी। अब इसका मतलब क्या है, ये मैक्सिमम फील्ड बताता है। printf के केस में उल्टा था, ये जो है मिनिमम फील्ड स्पेसिफायर होता है, लेकिन scanf के केस में क्या होता है, ये minimum field, maximum field specifier होता है। printf में मिनिमम और यहाँ पे मैक्सिमम। अब देखो आप क्या चाहते हो, जैसे आप ए के अंदर कोई इंटीजर लेना चाहते हो, लेकिन आप क्या चाहते हो कि यूजर जो है ओनली तीन ही डिजिट्स एंटर कर सके या चार ही डिजिट्स एंटर कर सके, तो आप इस चीज़ का यूज़ कर सकते हो। अगर आपने लिखा है scanf और उसके बाद में आपने क्या लिखा है परसेंट थ्री डी लिखा है, ओके, और यहाँ पर आपने क्या लिखा है एम परसेंट ए लिखा है, मतलब ए के एड्रेस पे स्टोर हो जाए जो भी यूजर एंटर करे। अब सपोज यूजर ने क्या एंटर किया है, 4132 एंटर किया है, तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे अब एरर आ जाएगी क्योंकि ये तीन डिजिट से ज़्यादा है, एरर नहीं आएगी, लेकिन ओनली क्या चीज़ स्कैन होगी, स्टोर होगी, ओनली 413 जो है वो क्या होगा, स्कैन होगा और ए के एड्रेस पर जाके स्टोर हो जाएगा, 413 क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। ये टू जो है ये क्या हो जाएगा, डिस्कार्ड हो जाएगा।
लेकिन अगर आपने यही क्या किया है scanf लिखा है, और हाँ अगर आप ट्वेंटी देती हो यहाँ पर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि ये आपने थ्री डिजिट्स तक बताया तो ओनली एग्जैक्टली थ्री ही एंटर करनी है। आप उससे कम भी एंटर कर सकते हो, ज़्यादा एंटर की तो बाकी की डिस्कार्ड हो जाएँगी। लेकिन अगर आपने यहाँ पे क्या लिखा है scanf लिखा है, और आपने यहाँ पर लिखा है परसेंट थ्री डी स्पेस दे के फिर आपने क्या लिखा है, ये स्पेस नहीं भी दिया है, फिर आपने क्या लिखा है परसेंट वापस से लिखा है आपने डी और यहाँ आपने लिखा है M percent A M percent B लिखा है। तो इसका क्या मतलब होता है? तो अब इसका ये मतलब होता है, अब अगर आपने क्या एंटर किया है one two three four five enter किया ए के लिए और बी के लिए क्या एंटर किया है, ट्वेंटी एंटर किया है, तो अब किस तरह से स्टोर होगा? क्योंकि ए के लिए हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं ओनली थ्री डिजिट्स, तो ये जो थ्री डिजिट्स हैं वो कहाँ पे स्टोर हो जाएंगी, ए के एड्रेस पर स्टोर हो जाएंगी। तो यहाँ पर आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। ओके, बाकी की जो ये बची है फोर्टी फाइव वो कहाँ पर स्टोर हो जाएगा, तो वो फोर्टी फाइव जाके कहाँ स्टोर हो जाएगा, बी के एड्रेस पर स्टोर हो जाएगा। यही अगर आपने नेक्स्ट लाइन में भी scanf स्टेटमेंट लिखा होता, आपने यहाँ पर सिर्फ ए को लिया होता, नेक्स्ट लाइन में बी को लिया होता, तो उस केस में भी क्या होता, ये 45 कहाँ पे स्टोर हो जाता, बी के एड्रेस पर स्टोर हो जाता, और ये 20 क्या हो जाता है, डिस्कार्ड हो जाता। ओके, तो ये इस तरह से वर्क करता है, इस चीज़ का आप ध्यान देना। ओके, तो अगर आप ए और बी को प्रिंट करोगे तो अब आउटपुट में क्या आएगा, ए की वैल्यू 123 आएगी और बी की वैल्यू क्या आएगी, 45 आएगी। ओके, ये इस तरह से वर्क करता है। यही चीज़ स्ट्रिंग्स के लिए भी होती है। आपने इस तरह से दो स्ट्रिंग्स क्या है, डिक्लेयर की हैं। ओके, अब आप इन दो स्ट्रिंग्स के लिए यूजर से वैल्यू एक्सपेक्ट कर रहे हो, तो आप क्या लिखोगे, scanf और स्ट्रिंग्स के लिए कौन सा स्पेसिफायर यूज होता है, परसेंट एस यूज होता है। तो यहाँ आप लिखोगे percent S. Okay, simply percent S लिखते हो तो उसका मतलब क्या है कि जितनी भी लंबी यूजर स्ट्रिंग दे, ऑब्वियसली ट्वेंटी कैरेक्टर्स तक ही होंगे, तो जितनी भी लंबी यूजर स्ट्रिंग दे इस साइज के अंदर तो वो एक्सेप्ट की जाएगी। लेकिन अगर आप यहाँ पे भी क्या लिख रहे हो, सपोज आपने लिख दिया फाइव और आपने यहाँ पे लिखा है डी और फिर स्पेस दे के आपने क्या लिखा है, सॉरी डी नहीं, यहाँ पे एस आएगा क्योंकि हम स्ट्रिंग ले रहे हैं यूजर से। फिर आपने फिर से क्या लिखा है, परसेंट एस लिखा है। और दूसरी बात ये है कि हम जो अरेस होते हैं, जो स्ट्रिंग्स होती हैं, उनके लिए हमें ampersand प्रोवाइड करने की ज़रूरत नहीं होती है। बाय डिफॉल्ट क्या होता है, अगर आपने यहाँ पे लिखा है S one comma S two लिखा है तो इसका मतलब क्या होगा कि एस एस वन का और एस टू का बेस एड्रेस यहाँ से क्या होगा, पास होगा। बेस एड्रेस का मतलब क्या होता है, स्टार्टिंग एड्रेस। देखो ये क्या है, एक स्ट्रिंग है, मतलब कैरेक्टर ऑफ अरेस है। तो अरेस को मेमोरी किस तरह से मिलती है, कुछ इस तरह से मिलती है, ये जीरोथ लोकेशन, ये first location and so on. Suppose इस जीरोथ लोकेशन का जो एड्रेस है वो 200 है, देन इसका 201 है, क्योंकि ये क्या है, कैरेक्टर्स का अरे है, तो एक कैरेक्टर को एक बाइट ही मिलती है। ओके, इसी तरह से दूसरी आपकी जो स्ट्रिंग है एस टू, ये थी एस वन, ये है एस टू, उसका बेस एड्रेस है फोर हंड्रेड। तो यहाँ पर अपने आप ही टू हंड्रेड इस स्ट्रिंग का बेस एड्रेस पास होगा, फोर हंड्रेड इस स्ट्रिंग का बेस एड्रेस अपने आप पास होगा। आपको ampersand लगाने की यहाँ पर जरूरत नहीं है, और इसके केस में ऐसा होता है। ओके, तो अब इसके बाद अब हम यहाँ पे आते हैं। तो जब ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा और यूजर ने जो स्ट्रिंग एंटर की है, फर्स्ट स्ट्रिंग जो एंटर की है वो एंटर की है A B C D E F G H, ये कुछ प्रोवाइड की है, और सेकंड स्ट्रिंग यूजर ने कुछ भी एक्स वाई जेड प्रोवाइड की है। तो सबसे पहले जो हमारी फर्स्ट स्ट्रिंग है उसमें कितने हैं, फाइव कैरेक्टर्स हम चाहते हैं मैक्सिमम, उससे ज़्यादा हम नहीं एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो one two three four five only A B C D E को स्कैन करके किसके अंदर स्टोर कर दिया जाएगा, एस वन के अंदर स्टोर कर दिया जाएगा। और बाकी के जो बचे हैं एफ जी एच उनको किसके अंदर स्टोर कर दिया जाएगा, एस टू के अंदर स्टोर कर दिया जाएगा। और दूसरी जो वैल्यू हमने प्रोवाइड की है उसको डिस्कार्ड कर दिया जाएगा। ओके, तो ये कुछ इस तरह से रन होता है। दूसरी चीज, स्ट्रिंग्स जो स्टोर होती हैं तो उनके एंड में जो है, जैसे यहाँ पर A B C D E store हुआ है तो उसके एंड में, स्ट्रिंग्स के एंड में एक नल कैरेक्टर को क्या किया जाता है, स्टोर किया जाता है, ऐसा स्ट्रिंग्स में होता है। ओके, अब इस कोड में देखो हमने क्या किए हैं, दो कैरेक्टर्स को डिक्लेयर किया है ए और बी, और कैरेक्टर्स को कितनी मिलती है, वन वन बाइट ईच मिलती है। ओके, इसके बाद अब यहाँ पे ध्यान से देखना, क्योंकि कैरेक्टर्स का जो format specifier होता है वो सी होता है, तो हमने लिखा परसेंट सी और यहाँ पे स्पेस नहीं दिया है, फिर से लिखा है परसेंट जी सी और ampersand A ampersand B, मतलब जो भी दो कैरेक्टर्स यूजर एंटर करे वो ए और बी के एड्रेस पर जाके कहाँ हो जाने चाहिए, स्टोर हो जाने चाहिए। अब यहाँ पर आपको इनपुट देते टाइम ध्यान देना है, यहाँ पर अगर आपने इनपुट में दिया है ए और विदाउट एनी स्पेस आपने बी दिया है, या आपने लिखा है, चलो आपको कंफ्यूजन ना हो, आपने दिया है एक्स और वाई विदाउट एनी स्पेस, तो एक्स स्टोर हो जाएगा ए के एड्रेस पर और वाई स्टोर हो जाएगा बी के एड्रेस पर, यहाँ अगर आप स्पेस नहीं देते हो तो। ओके, लेकिन अगर आपने क्या दिया है एक्स स्पेस वाई लिखा है तो यहाँ पर गड़बड़ हो जाएगी। क्यों गड़बड़ हो जाएगी? क्योंकि एक्स तो स्टोर हो जाएगा ए के एड्रेस पर, लेकिन स्पेस इन इटसेल्फ क्या होता है, एक कैरेक्टर होता है, तो बी के एड्रेस पर क्या स्टोर हो जाएगा, स्पेस स्टोर हो जाएगा। ओके, मतलब स्पेस की जो भी एस्की वैल्यू होती है वो स्टोर हो जाएगी, ना कि वाई बी के एड्रेस पर स्टोर होता होगा। ओके, तो यहाँ मैटर करता है हमें स्पेस देना है या नहीं देना है। अगर हम यहाँ पर स्पेस देते हैं तो हम स्पेस देकर ही यहाँ पर वैल्यू एंटर कर सकते हैं, लेकिन अगर हम स्पेस नहीं दे रहे हैं तो हमें वैल्यूज कीबोर्ड से वैल्यूज एंटर करते टाइम भी ध्यान देना है कि हम स्पेसेस ना प्रोवाइड करें। ओके, इसके बाद में अब ये कॉमा वगैरह कैसे वर्क करता है वो भी हम बाद में आते हैं। यहाँ पर अगर आपने क्या लिखा है scanf और उसके बाद में आपने क्या लिखा है परसेंट फाइव सी लिखा है और फिर आपने लिखा है परसेंट सी लिखा है। ओके, जो भी कुछ भी आपको लिखना है वो आपने लिखा है, और ऊपर आपने एक स्ट्रिंग डिक्लेयर की है कैरेक्टर एस और यहाँ पे दे दिया है आपने ट्वेंटी। ओके, अब यहाँ पर आप क्या दे रहे हो, एस दे रहे हो और यहाँ पर आप क्या दे रहे हो, ए दे रहे हो। तो ये किस तरह से वर्क करेगा, तो जैसे हम स्ट्रिंग यूजर से लेते हैं ना, वैसे ही हम परसेंट एस की जगह पे परसेंट फाइव सी लगा रहे हैं। इसका मतलब हम फाइव कैरेक्टर्स यूजर से लेना चाह रहे हैं। ओके, तो इन that case अगर आपने इनपुट में दिया है A B C D E या कुछ भी आपने दिया है, तो इसका मतलब ये फाइव कैरेक्टर्स यूजर ने एंटर किए हैं, वो कहाँ पे स्टोर हो जाएंगे, एस के एड्रेस पर, एस के अंदर क्या हो जाएंगे, स्टोर हो जाएंगे। अब क्योंकि स्ट्रिंग क्या होता है, एक अरे होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे ampersand नहीं लगाया, लेकिन ए क्या है, एक कैरेक्टर है, इसीलिए मैंने यहाँ पे क्या लगाया है, ampersand लगाया है। ओके, तो अब यहाँ पर आपको लगेगा कि फिर परसेंट एस और ये परसेंट एन सी या फाइव सी में डिफरेंस क्या है। तो देखो, जब हम परसेंट सी से कोई, परसेंट एस से कोई स्ट्रिंग एंटर करवाते हैं तो उस केस में क्या होता है कि स्ट्रिंग के एंड में एक नल टर्मिनेटिंग कैरेक्टर क्या हो जाता है, स्टोर किया जाता है। ओके, लेकिन जब हम इस वे में हम स्ट्रिंग को स्टोर कर रहे हैं तो उस केस में कोई भी जो है नल कैरेक्टर एंड में स्ट्रिंग के स्टोर नहीं होता है। ये चीज़ आप वेरीफाई करके देख सकते हो, मुझे बता सकते हैं, नहीं तो भी मैं एमसीक्यूज में इस चीज़ को कवर कर लूँगी। तो ये डिफरेंस होता है परसेंट एस और परसेंट हम एन सी या कोई भी नंबर प्रोवाइड कर रहे हैं तो ये क्या होता है, उनके अंदर डिफरेंस होता है। यहीं भी, यहाँ भी वही रूल फॉलो होता है कि हम मैक्सिमम फाइव कैरेक्टर्स यहाँ पे दे सकते हैं, उससे ज़्यादा देंगे तो वो अगले कैरेक्टर या अगली स्ट्रिंग में क्या हो जाएंगे, स्टोर हो जाएंगे। अब नेक्स्ट देखो, यहाँ पर हमने क्या की है, दो स्ट्रिंग्स डिक्लेयर की है, एस और टी। तो एस और टी क्या हुई है, दो स्ट्रिंग्स डिक्लेयर की हैं हुई हैं, उनको किस तरह से मेमोरी एलोकेट होगी वो तो आपको पता ही है। इसके बाद में अब आपने यहाँ पर क्या लिखा है, scanf स्टेटमेंट लिखा है और यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट में आपने लिखा है ए बी सी, यहाँ पे कोई डबल कोट्स नहीं आएंगे, और फिर यहाँ पे एस लिखा है, मतलब परसेंट एस की प्लेस पे आपने क्या लिखा है, बीच में ये चीज़ और ऐड कर दी है। तो इसका मतलब क्या होता है कि ए बी सी इस स्ट्रिंग, स्ट्रिंग के अंदर ओनली जो कैरेक्टर्स आप दे सकते हो वो ए बी और सी हो सकते हो, उसके अलावा कुछ नहीं हो सकता है। तो जब आप इनपुट देते हो, आप इनपुट में देते हो A B C A B A B something ऐसा देते हो तो वो चीज़ एक्सेप्ट हो जाएगी। ओके, उसके अलावा जैसे ही आपने टी क्यू या डी ई कुछ भी दे दिया तो उसके बाद वाली जो चीज़ है वो क्या हो जाएगी, आइदर डिस्कार्ड हो जाएगी या दूसरी स्ट्रिंग में चली जाएगी। जैसे आप इस scanf स्टेटमेंट में देख सकते हो, यहाँ पे आपने क्या लिखा है ए बी सी और फिर यहाँ पे लिखा है एस। तो अगर आप क्या देते हो, इनपुट में आप देते हो ऐसी कुछ इनपुट स्ट्रिंग आप देते हो, तो उस केस में देखो A B C A B A B यहाँ तक तो किसके अंदर स्टोर हो जाएगा, एस के अंदर स्टोर हो जाएगा। अब ये डी क्योंकि एक्सेप्टेबल नहीं है, इसके अकॉर्डिंग ये चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं है, तो डी किसके अंदर स्टोर हो जाएगा, टी के अंदर क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। ओके, इसके बाद अब हम आते हैं यहाँ पर, जैसे हमें कोई रेंज प्रोवाइड करनी है कि ए से स्मॉल ए से स्मॉल एम तक के जो कैरेक्टर्स हैं वही एक्सेप्टेबल है, तो यहाँ पर हम इस तरह से लिख सकते हैं।
इसके बाद में आता है ये कैरेट सिंबल। अब ये जो है इसका अपोजिट होता है। ये कहना चाह रहा है कि only A B C characters जो है एक्सेप्टेबल हैं। ये कहना चाह रहा है कि ए बी सी को छोड़ के except A B C D सब कुछ, ए बी सी सब कुछ एक्सेप्टेबल है। तो अगर आपने स्ट्रिंग में लिखा है डी एम पी ई ऐसा कुछ आपने लिखा है तो एक्सेप्टेबल है। जैसे ही आपने यहाँ पे लिख दिया है ए बी ऐसा कुछ लिख दिया तो आपके जो इस एस के अंदर ओनली क्या स्टोर होगा, D M P E store होगा। इस ए बी को क्या कर दिया जाएगा, डिस्कार्ड कर दिया जाएगा। नेक्स्ट आता है कि हम ये परसेंट डी परसेंट डी के बीच में अगर हम यहाँ पे कॉमा दे देते हैं तो क्या वो एक्सेप्ट हो जाएगा, कोई एरर तो नहीं आएगी? तो यहाँ एरर नहीं आएगी। क्यों एरर नहीं आएगी? क्योंकि इस स्टेटमेंट के कहने का मतलब है कि एक इंटीजर देने के बाद अगर यूज़र कोई कॉमा देता है तो उसको क्या कर देना है, इग्नोर कर देना है। ये स्टेटमेंट का मतलब है। तो अगर आप इंटीजर्स, अगर आप इनपुट में प्रोवाइड कर रहे हो ट्वेंटी कॉमा थर्टी, तो ऐसा नहीं है कि एरर आ जाएगी, नहीं, ये कॉमा को क्या कर दिया जाएगा, इग्नोर कर दिया जाएगा। इसको ए के एड्रेस पर और इसको बी के एड्रेस पर क्या कर दिया जाएगा, स्टोर कर दिया जाएगा। ओके, क्योंकि हमें कभी लगता है कि यूजर इनपुट देते टाइम कॉमा दे सकता है तो हम ऐसा कुछ लिख सकते हैं, लेकिन ये सिर्फ कॉमा को इग्नोर करेगा और किसी कैरेक्टर को नहीं। तो अगर आपने इनपुट देते टाइम ट्वेंटी और फिर आपने यहाँ पे हाइफन लगा के दिया है थर्टी या कोई और सिंबल दिया है तो उस केस में एरर आ जाएगी। मतलब उस केस में ये चीज़ एक्सेप्टेबल, ये इनपुट एक्सेप्टेबल नहीं होगा। ओके, तो आप कॉमा दे सकते हो, लेकिन किस लिए दे रहे हो, आप कॉमा को इग्नोर करवाने के लिए दे रहे हो। ओके, इसी तरह से एक और चीज़ होती है, क्योंकि आपको लगता है कि यूज़र कोई सा और सिंबल भी दे सकता है, मतलब यूज़र इनपुट एंटर करते टाइम गलती से अगर हम D D M M Y Y date format पूछ रहे हैं तो यूज़र इनपुट देते टाइम ये वाला सिंबल या ये वाला सिंबल कुछ भी एंटर कर सकता है, आपको पता नहीं है कि वो क्या एंटर कर सकता है। और दूसरी चीज़, यहाँ कॉमा के प्लेस पे आप दूसरा सिंबल भी लगा सकते हो। आपने ये चीज़ लगाया है तो क्या होगा, उस केस में जो हमारा ये वाला इनपुट एक्सेप्टेबल नहीं होगा, लेकिन आप इस वे में इनपुट दे सकते हो, उस केस में इस सिंबल को क्या कर दिया जाएगा, इग्नोर कर दिया जाएगा। ट्वेंटी ए के एड्रेस पर, थर्टी बी के एड्रेस पर स्टोर हो जाएगा अगर आप यहाँ पर परसेंट डीज के बीच में ये वाला सिंबल दे रहे हो तो। लेकिन अगर आपको पता ही नहीं कि यूजर कोई सा भी सिंबल दे सकता है तो उस केस में आप कुछ इस तरह से लिख सकते हो। आपने लिखना है scanf परसेंट डी और यहाँ पर फिर आपको क्या लिखना है, परसेंट एस्ट्रिक सिंबल और फिर सी लिखना है और फिर लिखना है आपको परसेंट डी। अब इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब ये होता है कि आप इनपुट लिया जाएगा लेकिन उसको कहीं स्टोर नहीं किया जाएगा, उसको इग्नोर किया जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि एक इंटीजर देने के बाद यूजर कोई भी कैरेक्टर देता है, कोई भी कैरेक्टर, ये इंडिकेट करता है कोई सा भी कैरेक्टर यूजर देता है तो उस कैरेक्टर को हमें क्या कर देना है, हमें लेना है, लेकिन उसको कहीं स्टोर नहीं करना है, उसको जस्ट डिस्कार्ड कर देना है, ठीक है। तो अब अगर यूज़र इनपुट में कुछ भी दे, चाहे दे दे यूज़र ट्वेंटी कॉमा थर्टी, चाहे ट्वेल्व, और फिर यहाँ पे कोई सा भी सिंबल लगा के कुछ और दे दे या कोई सा भी सिंबल लगा ले, तो वो जो बीच का जो कैरेक्टर है उसको क्या कर दिया जाएगा, इग्नोर, डिस्कार्ड कर दिया जाएगा। कहीं स्टोर नहीं करना है, उसको क्या कर देना है, डिस्कार्ड कर देना है, ओके।